प्रोटीन से भरपूर, इम्यूनिटी से भरपूर और घर में आलू प्याज भी नहीं है, टमाटर भी नहीं है तो भी आप ये पराठे बना सकते हो। एक प्रॉपर लंच आपका रेडी हो जाएगा या डिनर ऑप्शन भी बहुत अच्छा है। इसके साथ में मैंने एक रायता बता, बताया है जो बहुत ही प्रोबायोटिक है तो बहुत अच्छा है। उसके लिए मैंने आधा कप मसूर लिया है, जिसको ये देखिए अक्खा मसूर है, छिलके के साथ ही लिए, लिया है। आप दाल भी ले सकते हो, पर छिलके के साथ की टेस्ट ज़्यादा अच्छी आती है। उसको रात भर भिगो दिया था, आठ घंटे आसपास भिगाना है, छः घंटा भी चल जाएगा आपको। ये देखिए दुगना से भी ज़्यादा ये बड़ा हो चुका है भिगोने के बाद। अब इसमें से एक्स्ट्रा का पानी मैंने निकाल लिया है। अब इसको कुकर में डाल देंगे। सॉरी फॉर वॉइस, आज मेरा नाक बंद है तो थोड़ा आवाज़ चेंज हो रहा होगा। उसमें एक कप पानी डालेंगे, पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है हमें क्योंकि बाद में पानी पानी हमें नहीं चाहिए। और पौना छोटी चम्मच से मैंने नमक और आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल के कुकर का ढक्कन लगा देना है। अभी इसके तीन सीटी तेज आंच पे निकालूँगी मैं और दस मिनट धीमी आंच पे रखूँगी। अगर आपका कुकर बहुत जल्दी सीटी मारता है तो आप चार सीटी निकालना या कम टाइम लगाता है तो दो सीटी, ठीक है। और इसे अच्छे से हमें पका लेना है। ये पूरा मशी हो जाना चाहिए, उतना पकाना है। अब मैंने उसके कवर के लिए एक कप आटा लिया, उसमें आधी आधी छोटी चम्मच नमक डाल दिया और उसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मोयन वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है हमें, बस पानी डालेंगे। जैसे आधा कप पानी लग जाता है एक कप आटा गूँथने को। बहुत सख्त आटा या बहुत लूज़ आटा भी नहीं गूँथना है, जैसे नॉर्मल फुलके के लिए आटा गूँथते हैं वैसे ही आटा गूँथना है। और ये देखिए पानी डाल के मैंने एक अच्छे से आटा गूँथ लिया है। इस आटे को बहुत मसलती नहीं हूँ मैं, मसलना नहीं है, मेहनत कम करनी है, इसलिए ढक्कन लगा के 10 से 15 मिनट इसे रेस्ट करने देंगे तो आपके मसलने का एनर्जी बच जाएगी और टाइम भी बच जाएगा। अभी इसे रेस्ट हो रहा है और ये देखिए कुकर अभी मेरा ठंडा हो चुका है और एकदम दबा के दिखा रही हूँ मैं आपको, मशी हो चुका है और नीचे पानी नहीं है, पूरा पानी दाल में का सूख चुका है। हमें ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, पानी है तो आप निकाल लीजिए या गैस पे चढ़ा के वैसा ही कुकर ढक्कन निकालने के बाद पानी ख़त्म होने तक उसे पका लीजिए। और इस तरीके से एक पोटैटो मैशर से मैं उसे मैश कर रही हूँ, क्योंकि हमें स्टफिंग करनी है ना तो मैश चाहिए, अभी दाने दाने हैं इसीलिए। और ये देखिए पूरा गर्मा गर्म में ही मैं सब कुछ कर रही हूँ, इसमें तेल वगैरह कुछ नहीं जाता है, बहुत कम घी तेल में ये पराठे बन के रेडी होते हैं। मसाले में तो कोई तेल घी तो नहीं लगता है। अब ये देखिए इसे मैंने अच्छे तरीके से मैश कर लिया। अब मैं इसमें दो बड़े चम्मच कांदा लहसुन मसाला डाल रही हूँ, अगर ये नहीं है, और चिली पाउडर डाल दिया। अगर ये नहीं है कांदा लहसुन मसाला तो आप नॉर्मल धना जीरा पाउडर थोड़ा सा डाल देना और मिर्ची पाउडर ज़्यादा डालना और अदरक का पेस्ट भी डाल देना। और उसमें मैंने चाट मसाला भी डाल दिया है और कसूरी मेथी का पाउडर भी डाल दिया है और इसे अच्छे तरीके से मैं मिला ले रही हूँ।
और थोड़ी सी मैंने लहसुन की पेस्ट डाली है, जो ऑप्शनल है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो नहीं खा, कैंसिल कर सकते हो। और उस टाइम आप ये कांदा लहसुन मसाला मराठी में बोला जाता है, ये महाराष्ट्रियन एक स्पेशल मसाला है तो वो भी आप स्किप कर सकते हो अगर प्याज लहसुन नहीं खाते तो। तो ये जैन रेसिपी भी हो जाएगी और उसका अभी आटे को दस मिनट हो चुके हैं तो थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच मैंने तेल डाल दिया और इसे अच्छे से एक बार मसल लेंगे ताकि तेल पूरे आटे में लग जाए। देखो एकदम कितना सॉफ्ट आटा लचीला हो गया है ना, हमने कुछ ज़्यादा गूँथने में मेहनत भी नहीं की तो भी हमारा आटा बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है। अभी मैं उसको थोड़ा सा एक बार तेल में लगा के मसल लिया, अब इसके पेड़े काटेंगे। टोटल छः पराठे बन जाते हैं मीडियम साइज़ के, बहुत बड़े भी नहीं बहुत छोटे भी नहीं, उस हिसाब से मैं लोइया काट रही हूँ, छः लोइया काटूँगी मैं। आप बहुत छोटे बनाना चाहते हैं तो आठ बना देना या नौ भी बना सकते हो, टोटली आपकी डिसीजन है कितना छोटा बड़ा करना है। बट मैं छः पराठे बनाती हूँ, बहुत छोटे भी नहीं बनते बहुत बड़े भी नहीं। और ये देखिए इस तरीके से मैंने चार लोई काटी है पहले, बाद में दो लो, लोई काटूंगी। अब मैं इसको स्टफ़ कैसे करती हूँ वो दिखाऊंगी। ये स्टफिंग की मेथड मैंने मेरे मम्मी से सीखी थी। इससे क्या होता है, एक लेयर मोटी और एक लेयर पतली बिल्कुल भी नहीं बनती है, नीचे बॉटम दोनों का हिस्सा एक जैसा बनता है और बीच में ज़्यादा आटा ऐसा कुछ भी नहीं होता है। बेल के अगर स्टफ़ करते हैं तो वो होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। और ये देखिए इस तरीके से अंगूठे बीच में रखना है और ऊपर उंगलियों से इसको घुमाते जाना है और ऐसे कटोरी का शेप करना है। इससे क्या होता है, एजेस पतली रहती है और बॉटम वाला जो हिस्सा होता है वो मोटा होता है, तो स्टफ़ करते समय वो बराबर, क्योंकि एजेस हम क्लोज करते हैं एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होती है तो वो लेयरिंग बराबर हो जाती है, मोटा पतला नहीं होता है और पराठे भी नहीं फटते। ये देखिए तीन बड़े चम्मच मैंने उसमें स्टफिंग डाली है। स्टफिंग आप आपके हिसाब से डाल सकते हो कम ज़्यादा। और ये देखिए इस तरीके से स्टफिंग को दबाना है बीच में और साइड से इसको पास पास लेके आना है घुमाते घुमाते। और ये देखिए इस तरीके से पेड़ा बंद करना है हमें। पेड़ा अगर आपको लगता है बस कुछ नहीं, थोड़ा सा एक एजस पास में आ जाए डन, आपको दबा देना है और उसको थोड़ा सा दबा दिया मैंने ताकि एक लोई बन जाए अच्छे से पराठे की। और एक दूसरा भी मैं आपको राउंड स्टफ करके दिखाती हूँ, क्योंकि यही है जो आपके पराठे गुब्बारे जैसे फूलेंगे और एक जैसी लेयर रहेगी, मोटी पतली लेयर नहीं आएंगी, एक साइड में पतली एक साइड में मोटी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा और स्टफिंग पूरा एजेस तक जाएगा। ये इसकी ट्रिक है, इसलिए मैं इसको स्टफिंग करते हुए आपको दो लोई दिखा रही हूँ। ये देखिए अंगूठे से बीच में सपोर्ट देना है और उंगलियों से घुमाते जाना है और पतला करते जाना है। ये देखिए इस तरीके से इसे गोल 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 घुमाना है, एजेस पतली कर लेना है, मत बीच वाला पोर्शन मोटा ही रखना है और इसको थोड़ा ऐसे कटोरे जैसा शेप आ जाता है।
और ये देखो मैंने और स्टफिंग डाली। स्टफिंग थोड़ी और ज़्यादा भी डाल सकते हो और पतला लेयर बनेगा आपका। और मैं गारंटी देती हूँ आपका, इस तरीके से आप कोई भी पराठे स्टफ़ करोगे ना तो आपके पराठे फटेंगे नहीं और फट, एक साइड पतले और मोटे तो बिल्कुल भी नहीं होंगे, बहुत अच्छे पराठे बनेंगे। और दोनों साइड में आटे का जो कवर होता है वो एक जैसा रहेगा। ये देखो चारों लोइयाँ मैंने स्टफ़ कर ली है। अब हमें इसे बेलेंगे। साइड में मैंने तवा गरम करने के लिए ऑलरेडी रख दिया है। ये देखो एक सूखे आटे के बर्तन में उसको एक बार कवर कर लेंगे और नॉर्मल जैसे पराठे धी, धीमे हाथ से धीरे हाथ से जैसे बेलते हैं वैसे पराठे को बेलना है। अगर आपको लगता है कि ये फट रहा है तो देख लो एक बार आपका अच्छे से मैश हुआ है कि नहीं है। और कुछ साइड अगर थोड़ी सी क्रैक जाती है तो उसको थोड़ा दबा देना। एकदम एकदम आसानी से आपके पराठे बेल जाते हैं। ये देखो, तीन से चार एम mm के मोटे पराठे मैंने बेले हैं और गरम तवे पे इसे डाल दिया है। अभी हमें अब मैं पहले ही तेल नहीं डालती, तेल या घी डालने से पहले जलना शुरू हो जाता है। तो तेज़ आँच पे पहले एक साइड से पका लेती हूँ। अब हम इसे करेंगे, थोड़े बबल्स आ जाएँगे तो उल्टा। अभी उल्टा किया, अभी भी अभी भी आँच तेज ही है देखो। उल्टा करने के बाद नीचे का हिस्सा भी तेज आँच पे पकाना है। अभी हम लगाएँगे ऊपर वाली साइड में थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ मैं आज। आप घी भी लगा सकते हो, बटर आपकी जो भी चॉइस है, आप जैसा प्रेफरेंस करते हो। ये भी आधे छोटे चम्मच ही लगा रही हूँ मैं, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है हमें। और ये देखिए, और थोड़े थोड़े बबल्स आना शुरू हो जाएँगे। ये देखो paratha फूलना शुरू हो जाएगा, मैं दबा के दिखा रही हूँ। अब हमें इसे उल्टा कर देना है। अब ऊपर की जो तेल लगाई हुई साइड है और गैस की फ्लेम एकदम धीमी पे कर दी है मैंने, साइड में आपको दिख रहा होगा। अब ये ऊपर वाले साइड में भी आधी छोटी चम्मच हम तेल डाल देंगे। ये देखो, मैं ब्रश से लगाती हूँ ताकि कम तेल लगता है, चम्मच से ज़्यादा तेल लगता है ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि वो एक ही ज़्यादा, एक ही बार ज़्यादा पड़ जाता है, ऐसे पूरा फैला नहीं सकते इजी से, जैसे हम चम्मच से पड़ा, फैला सकते हैं। और देखो paratha एकदम फूल गया गुब्बारे के जैसा, और दोनों साइड से अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन कलर के स्पॉट्स आ चुके हैं। paratha हमारा अच्छे से पक चुका है। ये देखो एकदम मैं सभी साइड घुमा के दिखा रही हूँ आपको कि किस साइड से कैसे दिख रहा है। सभी साइड से अच्छे से ये गुब्बारे के जैसा फूल चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे तवे से। ये देखो नीचे की साइड भी अच्छे से हो चुकी है। आप एक बार देख लीजिए, आपको अगर डर लगता है तो, या जिनको हैबिट है उनको तो समझ में आ जाएगा कि पका कि नहीं पका। इसी तरीके से दूसरा भी बेल के रखा, वो भी मैंने डाल दिया। जैसे ही डाला तेज आंच पे ही डाला। दिख रहा है ना आपको? तेज आंच पे ही डालना है। और ऐसा नहीं कि ये साइड जो बेली वो साइड नीचे ऊपर कुछ भी नहीं, ऊपर के नीचे साइड नीचे, नीचे के ऊपर भी कर सकते हो। अब उसके लिए जैसे पराठे पक रहे हैं तो उस तब तक हम रायता बना लेंगे। उसके लिए मैंने आधे खीरे को छिल के लिया है। आप छिलका खाते हो तो छिलके के साथ भी ले सकते हो, बट वो बहुत ज़्यादा स्प्रे वगैरह किया होता है आजकल सब्जियों पे, इसलिए मैं छिलका हमेशा उतार के मीडियम वाले ग्रेटर से ग्रेट कर ले रही हूँ। बहुत मोटा ग्रेटर भी नहीं यूज़ किया है मैंने, बहुत पतला भी नहीं, मीडियम वाला ग्रेटर है, और जिसे मैं अच्छे तरीके से ग्रेट कर ले रही हूँ। यह ग्रेट करने के बाद आधा कप खीरे का जो घिसा हुआ होता है वो आ जाता है।
इतने साइज़ के मेरे खीरा है, छोटा खीरा है आपका तो एक पूरा ले लेना, मेरा बड़ा खीरा था तो मैंने आधा लिया। अब आप समझ लो कद्दूकस करने के बाद ये आधा कप है, उतना मैंने खीरा लिया है। ये देखो पूरा इसमें ग्रेटर में ही लग गया। अब साथ में चाट मसाला, चाट मसाला की रेसिपी आई बॉक्स में मैंने इधर दे दी और भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल दिया और आधा कप दही डाल दिया है मैंने। इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि रायता बहुत ज़्यादा खीरा पानी छोड़ता है तो रायते में पानी हो जाता है और चाट मसाले में नमक अच्छे से होता है, इसलिए मैं एक्स्ट्रा नमक भी नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको नमक कम लगता है तो आप डाल सकते हो, बट इतना नमक बराबर हो जाता है मेरे हिसाब से। हम थोड़ा कम ही नमक खाते हैं इसीलिए, बट सब्जी में वगैरह तो बराबर ही डालती हूँ मैं, बट रायते में मैं थोड़ा नमक कम डालती हूँ। और इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे सर्विंग के लिए। ये रायता बहुत जल्दी रेडी होता है, एज अ स्नैक भी बहुत अच्छा ऑप्शन है ये वाला रायता। मैं तो एज अ स्नैक भी खाती हूँ। ये देखो पराठे दोनों रेडी है, उसको मैंने अच्छे से सर्व कर दिया है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। नेक्स्ट क्या देखना है वो भी बताना। मैं आपको फोड़ के दिखा रही हूँ स्टफिंग कितना अच्छे से लेयरिंग बन चुकी है, बहुत पतली नहीं अच्छी खासी लेयर है और ऊपर का जो कवर है आटे का वो भी कितना पतला है। देखो आपको बहुत अच्छे न्यूट्रिशन और प्रोटीन मिलता है दाल से, आटे से मिलता है आपको कार्बोहाइड्रेट्स और रायते से प्रोबायोटिक और खीरे से तो फाइबर मिलता ही है, वो जो वाटर कंटेंट भी मेंटेन रखने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये अपने आप में एक पूरा मील है, तो आप ये ऑप्शन ट्राई कीजिए और मुझे बताइए आपको कैसे लगा। और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.